यह देखी फ्रेंड आज हमने होर्ष बनाया है यह हम आपको बताएंगे अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक से सब्सक्राइब चुरूर करें देखिए चलिए किस तरीके से बनाते हैं हेलो फ्रेंड आज हम आपको होर्स पताएंगे घोड़ा किस तरीके से बनाते हैं देखिए सबसे पहले हमने फैश्टा लिया है आप इसे जितना बड़ा गोड़ा बनाना चाहते हैं उस साब से लें यह करीब हमने 7 इंच लंबा लिया है यहां से चोड़ा है हम इदर की साइ इसे बनाएंगे इस तरीके से इसके उपर कम से कम हम यह 30 बार लपेट लेंगे 30 बार देखिए हुआ हुआ है हम इसने चैट इसने प्रॉड़ा ओर यह लंपिली जासा डीके कर लें गहेंगे हमें कट करना है उने इस तरीके से तरावर हमने इसरी नेखिए इतना ही आए बार बनाना लेंटेटेश जाए लपेटना है अब देखिए इतनी ही बारस को ने इसके पर लपेट लिया है और इसी की तरंका से कट करना है देखिए हमने दो बिल्कुल बराबर कट कर लिये हैं अब उसके बार में सबसे पहले देखिए करें उसके हमें बिल्कुल बीस सेंट्र से बांद लेना है इसको बीच अबीच से बांदना है या देखिए इस तरी के से ऊता वान लेना है हैं आपैर में हैं से यह तो तक करना है मैं हम एकगा हैं करड़ करना है ये देखिए आखिते two ओड़ियें로 इस तरीके से भ्रेस के और बांधना है ये रिख Gmail करना है ओ MA TAR लिया है और इस अवर्ड़ करना है बिल्कुल 20 सेंटर से और यहां से बिल्कुल टाइट से बामना है हमकूँ इसे हमें अच्छी से से करके तब बामना है इसमें अच्छी से नॉस लगा लिए अब यह देकि थोड़ी सी जड़ा से दूरी से बांध रहा है करीब हमें यह जेड़ इंच की दूरी पर बांध रहा है इसको भी हम टाइट बांध लेंगे अच्छा धाबे कर लेंगे इस तरीके से और यह जो हमने की यह लिया है इसके भी अंदर इस तार को लगा लेंगे और इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे इसको भी तन कर से इसके अंदर से हमें इस तरीके से निकालना है इस आइज इस फोल्ड यहांसे बांधना हूँ कि यहां पर हमने अच्छी से बांद लिया और थोड़ी सी दोई से यहां से भी बांद लेंगे कि इसे हम पीछे से इस तरी किसे मोग देंगे और इसकी हम यह एक तार और अलग अलग लेकर के इस तरी किसे बोपैर बनाने ही हमको इसके कि आधा धागा हमें एक तार की तरफ लेंगे रा अधा है एक तार के तर अगर कितर है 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 जैसे हम इस वाले पैर को बांद रहे हैं इसी तरीके से हमें दूफरे निचे वाला पैर बांद रहे है है इस तरीके से हमें इस वाले पैर को बांद लिया है और उसकी बाद में हमें ये देखिए दो उंगल के उपर इस तरीके से दहा कलब पेट लिना है यह हमें कम से कम टैन लेयर लपितनी है और इसकी बिचे बीच से एक धावी को लेना है इस तरीके से और इसको अच्छी से बांद लेना है यह जावी जावी कर दो की जावी कर दो कर लेंगे इस तरीके से बांद ले जावी कर दो जावी को आ दो हुआ आई कि देख्ञे यहां पर इसे हम इस तरी इन की यहां पर पर इथे हम पिछा ही की लिए बनाएंगे इसी तरीकत golden merry वहीं हं निया है और इसको हम पर दिखेंगे ना स्थ ट्रेम इवानल मीका नुशिये सेही हम प्हेदि यहां के लिए और यहां से हमें इस तरीके से लुपिखलना है दिए इस तहर्गे के बपता थे लिए एक फुना पिर है कि की इस तरीके से हमें पूरे के उपए अभदना है इस से हमें पूख बनाएंगे यहां पर इसमें हमें नॉट्स लगाने नहीं है थंदा की तरह तरी की सिस्की यह पूंचाई है हमने सिर्की कलंगी और पूंच बनाकर तयार कर लिए है अब देखिए हमने कड़ कागज लिया है इसको दो लेयर में करना है इस तरीके से और इसमें से इस तरीके से सीव दे के सिफ़ करना है अब देखिए नग वाली लैस को हमने कट कर लिया है और इसको हमें इसके उपर इस तरीके से लगाना है देखिए यहां से और यहां इस तरीके से हमें इदा से भी साइब करना है इस तरीके से यहां रेकुरीट करना है इसकी हमने इसी लैस से दो पीस कट किये है जो इसकी आइस पनाएंगे उसके लिए इस तरीके से और इसी तरीके से देखिए हमें यहां पर भी इससे डेकुरेट करना है एक चा को कच कर लेंगे और जो हमने इसके पैर बांदे हुए उन पर भी यह लगाने है सबसे पहले देखिए हम यह कलंगी लगाए देते हैं और यहां पर इसकी लिए लगाएंगे देखिए इस तरीके से और जो इसकी हमने इलियस पनाए हैं उनको सैट करेंगे देखिए इस तरीके से और बाके इन जगाँ उपर पर हम लैस लगाके डेकुरेट करना है अभी देखिए यह पूरा हमारे होस्त बनके तैयार हो चुका है यह किस तरीके से बनाए है यह हमने आपको बता दिया है अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू